अगला है question number four, exercise 1.2, class seventh. Question number four है fill in the blanks to make the following statement true. नीचे के जो स्टेटमेंट है उनको ट्रू करने के लिए हमें यहाँ पर कुछ नंबर फिल करने हैं और कौन सी प्रॉपर्टी होगी, किसके थ्रू होगा, वो भी साथ में डिस्क्राइब करेंगे। पहला है minus five plus minus eight equals minus eight plus dot dot dot. इसमें क्या भरा जाए कि दोनों का जो स्टेटमेंट इक्वलिटी है दोनों और वैल्यू बराबर निकले। तो यहाँ पर हमने एक रूल पढ़ा था, commutative rule, A plus B equal to B plus A. तो ये सपोज that ए है और ये बी है, तो बी ए प्लस बी तो बी प्लस ए, तो क्या रह गया इसमें, ए रह गया, यानी ये वाली वैल्यू पुट करेंगे। जैसे आपको कम्यूटेटिव रूल में दो धन तीन बराबर पाँच, तीन धन दो बराबर भी पाँच, यानी टू प्लस थ्री फाइव और थ्री प्लस टू भी फाइव होता है। तो किस रूल का यूज हुआ यहाँ पर, by commutative property. Commutative property से ये हम इस पर फिल करेंगे। Next minus fifty three plus dot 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 equals minus fifty three. Minus fifty three में कितना ऐड करें कि उसकी वैल्यू माइनस फिफ्टी थ्री ही रहे। आपको याद होगा एडिटिव प्रॉपर्टी है, यदि किसी नंबर में हम जीरो ऐड करते हैं तो उसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आता है। तो हम क्या डालेंगे, हम zero. Fifty three plus zero equal to minus fifty three. तो जीरो एक एडिटिव प्रॉपर्टी है। इस प्रॉपर्टी का यूज़ करके हम इसको फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट है seventeen plus dot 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 equal zero. Seventeen में क्या ऐड करें कि जीरो आ जाए, तो एक प्रॉपर्टी है एडिटिव आइडेंटिटी या एडिटिव इनवर्स हम कह सकते हैं। जब किसी नंबर में उसी का एडिटिव इनवर्स ऐड करते हैं तो जीरो आता है वैल्यू, तो इसका एडिटिव इनवर्स हुआ माइनस सेवनटीन, यानी A plus minus A equal to zero आता है। तो हमने यहाँ यूज करेंगे एडिटिव इनवर्स प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है Thirteen plus twelve minus twelve plus dot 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 thirteen bracket शुरू minus twelve plus minus seven. यानी हमारे पास तीन संख्याएँ हैं, उनको दो एक साथ ऐड करें और एक को अलग रखें, फिर अगले वाले में पहले वाले को छोड़ करके बाद की दो संख्याओं को जोड़ें तो पूरी वैल्यू दोनों और इक्वल आती है, तो वो कहलाता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ फिल करेंगे हम माइनस सेवन, तो ये, ये प्रॉपर्टी आएगी associative, associative property. Associative property से इसमें हम क्या करेंगे माइनस सेवन। अगला है minus four plus fifteen plus minus three bracket close, फिर लिया है minus four plus fifteen plus dot dot dot. आप यहाँ देख रहे हैं एक नंबर अलग से रखा है, दो नंबरों को एक साथ जोड़ेंगे। अब पहले और दूसरे नंबर को एक साथ जोड़ें और तीसरे को अलग रखें, ऐसी प्रॉपर्टी आती है, वही जो ऊपर हमने किया था एडिटिव नो सॉरी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो ये भी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी से ये वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री, यहाँ माइनस थ्री पुट करेंगे by associative property. Okay student, तो ये था आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको यदि हमारा ये प्रयास पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ like share कीजिएगा और नए हैं चैनल पर तो subscribe कीजिएगा। Thank you.